हेलो फ्रेंड्स, तो आज मैं एक ऐसी चटनी की रेसिपी शेयर करने जा रही हूँ जिसे हम कम समय में बनाकर लंबे समय तक स्टोर करके रख सकते हैं, और वो भी इस चटनी को हम बिना इमली बिना चीनी के बनाकर तैयार करेंगे, वो भी बिना झंझट, बहुत ही कम समय में सिंपल तरीके से। तो देर किस बात की, चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं। वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा। वैसे भी होली आ रही है तो फेस्टिवल में टाइम कहाँ मिलता है, तो आप पहले से इस चटनी को बनाकर स्टोर करके रख सकते हैं। तो इस रेसिपी को बनाने के लिए यहाँ पर हम छह सौ ग्राम जितना अंगूर ले लिए हैं। तो यहाँ पर आप किसी भी तरह के अंगूर ले सकते हैं, यानी कि खट्टा मीठा जो भी अंगूर आपके पास है वो आप ले सकते हैं। और इस तरह से अंगूर को हम गुच्छे में से तोड़ लेंगे और तोड़कर इसको हम पानी में डालकर अच्छे से दो से तीन पानी से धुल लेंगे। तो फ्रेंड्स, अंगूर को पहले से गुच्छे में से तोड़कर यानी कि गुच्छे से अलग करके नहीं रखिएगा, नहीं तो पहले से आप तोड़कर इसे रखेंगे ना तो जहाँ से गुच्छे में से आप अंगूर तोड़ेंगे ना वहाँ पे अंगूर के काला पड़ने लगता है। तो आप इस अंगूर को जब आप रेसिपी बना रहे हैं उसी समय तोड़कर इसको अच्छे से धुल लीजिएगा। तो चलिए इसको एक से दो पानी से और धुल लेते हैं। तो ये देखिए, अंगूर को हम दो से तीन पानी से धुल कर एक बाउल में निकाल लिए हैं। तो अब हम यहाँ पर एक मिक्सर जार ले लिए हैं और इस मिक्सर जार में इस अंगूर को हम डाल लेंगे और इसी के साथ इसमें हम डाल लेंगे आधा कप पानी। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर अंगूर में बहुत सारा जूस होता है, आप बिना पानी डाले भी इसे पीस सकते हैं, लेकिन आधा कप पानी डाल देंगे ना तो ये इजीली बहुत ही अच्छे से पीस जाता है। तो पानी डालने के बाद जार के ढक्कन बंद करके इसको हम अच्छे से पीस कर ले आए हैं। आपको ढक्कन हटाकर मैं दिखा रही हूँ, आप देख सकते हैं इसमें बहुत सारा झाग बन गया है। तो चलिए इस जूस को अब हम छान लेते हैं। तो जूस को छानने के लिए यहाँ पर एक बड़ा सा बाउल लिए हैं और इस बाउल के ऊपर हम एक स्टेनर रख लेंगे और इस स्टेनर में इस जूस को हम डालकर छान लेंगे। तो यहाँ पर ना अंगूर के जो छिलके होते हैं ना वो स्टेनर के नीचे जाकर बैठ जाता है। तो इस तरह से आप स्पैचुला से चलाते हुए इस जूस को छान लीजिएगा। और ये देखिए, इस तरह से जूस अच्छे से निकल गया है और अंगूर के जो छिलका है ना वो स्टेनर में रह गया है। तो ये देखिए, इस छिलके को अब हम हटा देंगे और जो अंगूर के जूस है इसमें हम डाल लेंगे एक चम्मच कॉर्नफ्लोर। तो फ्रेंड्स, कॉर्नफ्लोर इजली आपको किसी भी ग्रोसरी शॉप में या किसी भी मार्केट में मिल जाएगा। और हाँ, कॉर्नफ्लोर डालने से क्या होता है, जो हमारा चटनी है ना वो गाढ़ा बनेगा और उसमें शाइनिंग भी बहुत अच्छा आएगा। तो कॉर्नफ्लोर डालने के बाद इसको अच्छे से मिक्स कर लेना है। तो जूस को हम कॉर्नफ्लोर के साथ अच्छे से मिक्स कर लिए हैं। तो अब इसको हम साइड में रख देंगे और यहाँ गैस पर हम रख लेंगे एक कढ़ाई और इसमें हम डाल लेंगे एक चम्मच तेल। गैस के फ्लेम मीडियम रखेंगे और तेल को गर्म होने देंगे।
जैसे ही तेल गरम हो जाएगा तो इसमें डाल देंगे एक चुटकी हींग। हींग से बहुत ही अच्छा इसमें फ्लेवर आता है और पाचन के लिए भी अच्छा होता है। और इसी के साथ इसमें हम डाल देंगे आधा छोटा चम्मच सौंफ। सौंफ से बहुत ही अच्छा खुशबू आता है और फ्लेवर भी। और जैसे ही सौंफ चटकने लगेगा तो इसमें डाल देंगे आधा कप गुड़। गुड़ को आप ग्राम में वजन करेंगे ना तो ये सौ ग्राम जितना होगा। और आधा कप गुड़ के लिए यहाँ पर हम आधा कप इसमें पानी डाले हैं। तो यहाँ पर ना हमें कोई चाशनी नहीं बनाना है, बस इसे चलाते हुए गुड़ को हमको मेल्ट कर लेना है। तो फ्रेंड्स यहाँ पर ना आप माप को ध्यान में रखिएगा, छह सौ ग्राम अंगूर के लिए यहाँ पर हम सौ ग्राम गुड़ लिए हैं और सौ ग्राम गुड़ में हम सौ ग्राम पानी डालकर चलाते हुए इस गुड़ को हम अच्छे से मेल्ट कर लिए हैं। तो यहाँ पर गुड़ हमारा अच्छे से मेल्ट हो गया है। तो अब हम यहाँ पर ले लेंगे अंगूर के जूस। तो जूस को पहले हम एक से दो बार अच्छे से चला लेंगे, क्योंकि जूस में हम कॉर्नफ्लोर मिलाए थे ना तो कॉर्नफ्लोर नीचे जाकर बैठ जाता है। तो इस जूस को अच्छे से चला लीजिएगा। इसके बाद इस जूस को इस कढ़ाई में यानी कि इस गुड़ के साथ हम डाल देंगे। और यहाँ पर ध्यान देने वाली बात, जूस को कढ़ाई में डालते ही गैस के फ्लेम हम लो कर देंगे और लो फ्लेम पर इसे चलाते हुए हम पकाएंगे, क्योंकि जूस में हम कॉर्नफ्लोर मिलाए थे तो वो जमने लगता है, इसलिए इसे लो टू मीडियम फ्लेम पर चलाते हुए पकाना है। और थोड़ी ही देर में आप देखेंगे ये गाढ़ा होने लगेगा। तो ये देखिए यहाँ पर एक गाढ़ा होने लगा है। तो इसी स्टेज पर इसमें हम डाल लेंगे कुछ मसाले। तो मसाला में हम डाल रहे हैं एक छोटा चम्मच भुना हुआ जीरा पाउडर और इसी के साथ इसमें हम डाल लेंगे एक छोटा चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च भोज मसाला का। इससे बहुत ही अच्छा इसमें कलर आता है और तीखा कम होता है। और साथ में ही हम इसमें डाल लेंगे आधा छोटा चम्मच काली मिर्च पाउडर यानी कि ब्लैक पेपर और चटपटा टेस्ट के लिए एक छोटा चम्मच इसमें हम आमचूर्ण पाउडर डाल दिए हैं और आधा छोटा चम्मच इसमें हम काला नमक डाल दिए हैं और स्वाद के अनुसार इसमें हम सादा नमक डाल देंगे। और अब हम इसे चलाते हुए थोड़ी देर इसे पकाएंगे यानी कि चार से पाँच मिनट। इससे क्या होगा, इसमें जो हम मसाला डाले हैं ना वो भी अच्छे से पक जाएगा और एक गाढ़ा भी चटनी हो जाएगा। और थोड़ी देर पकाने के बाद आप देख सकते हैं इसमें बहुत ही प्यारा सा कलर आ गया है। इसमें अलग से हम कोई भी कलर नहीं डाले हैं, इसमें जो हम कश्मीरी लाल मिर्च और गुड़ डाले थे ना उसी से इसमें बहुत ही प्यारा सा कलर आ गया है और चटनी भी हमारा गाढ़ा हो गया है। तो अब इससे ज़्यादा हम इसे नहीं पकाएंगे, नहीं तो ठंडा होने के बाद ना ये और ज़्यादा गाढ़ा हो जाएगा। तो अब हम इसी स्टेज पर इसमें डाल देंगे एक चम्मच ककड़ी या खरबूजे का बीज। ये ऑप्शनल है, आप डालना चाहते हैं तो डाल सकते हैं या इसके बिना भी बना सकते हैं। इसे डालने से ना देखने में भी अच्छा लगता है और टेस्ट भी अच्छा आता है। और इसको डालने के बाद इसे हम एक बार अच्छे से चला लिए हैं। तो अब हम चटनी को चम्मच में उठाकर आपको दिखाते हुए देखिए, इसी तरह से चटनी हमारा गाढ़ा होनी चाहिए। और आप देख सकते हैं चम्मच को चटनी कोट कर रहा है। इसके ऊपर हम उंगली से लाइन खींच रहे हैं तो लाइन ज्वाइन नहीं हो रहा है, यानी कि हमारा चटनी गाढ़ा हो गया है, बिल्कुल प्रॉपर बनकर तैयार है। तो अब हम गैस के फ्लेम बंद करके चटनी को नीचे उतार कर सर्व कर लेंगे। तो फ्रेंड्स, अगर आपको मेरी चटनी की रेसिपी अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा। जय हिंद।